Hello everyone, welcome to the channel Nitesh education 27। Friends, मैं इस चैनल पर UGC NET paper first and paper 2 education and psychology की तैयारी करवाता हूं। साथ ही साथ all over India PhD admissions and all type of teaching vacancies like professor, associate professor, assistant professor. साथ ही साथ UGC net से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स भी आप लोग को देता रहता हूँ। तो मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, हम लोग पढ़ेंगे हाइपोथेसिस के बारे में, प्रकल्पना के बारे में। हाइपोथेसिस होता क्या है, उसकी डेफिनेशन, उसके टाइप्स और कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करेंगे। बात करेंगे कि क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं गुड हाइपोथेसिस की। तो सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ कि हाइपोथेसिस या ये जो टॉपिक हम आज का पढ़ रहे हैं, ये किस हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है या किस किस एग्जाम्स में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। तो सबसे पहले अगर हम इम्पोर्टेंट की बात करें तो आपको पता है आपका IGNOU का PhD का एंट्रेंस एग्जामिनेशन होने वाला है और उनका जो सिलेबस है या फिर कह लीजिए PhD का कोई भी सिलेबस होता है एंट्रेंस एग्जामिनेशन का, उसमें 50% आपका जो है RESEARCH METHODOLOGY से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 50% आपका स्पेशलाइजेशन जो भी डिसिप्लिन है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले बात करें तो ऑल PhD admissions या एंट्रेंस एग्जामिनेशन में हाइपोथेसिस जो टॉपिक है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेस रखता है। आगे अगर हम बात करें, जैसे आपका कोई रिसर्च वर्क चल रहा है, PhD कोई कोर्स वर्क चल रहा है, प्रोजेक्ट वर्क चल रहा है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी हाइपोथेसिस टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ बात करें UGC net का जो आपका एग्जामिनेशन होता है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन या टीचिंग से रिलेटेड जितने भी एग्जामिनेशंस हैं, हायर एजुकेशन से रिलेटेड जैसे असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम हैं, तो इसमें भी जो है ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस रखता है। तो ओवरऑल अब बात करें तो हाइपोथेसिस जो है एक ऐसा टॉपिक है जो कि एक कॉमन टॉपिक है, each and every teaching exams में पूछा जाता है। तो इसको हम लोग अच्छे से शॉर्टकट में पढ़ेंगे, ज़्यादा इसको हेक्टिक नहीं बनाएंगे। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, डेफिनेशन से स्टार्ट करने का मतलब ये है कि हाइपोथेसिस क्या है, कहते किसे हैं, सिंपल लैंग्वेज में बात करेंगे। तो अगर हम बात करें हाइपोथेसिस क्या है, तो साधारण सी भाषा में मैं कहूँ तो हाइपोथेसिस को हम ये कह सकते हैं, हाइपोथेसिस आता कब है। जैसे मान लीजिए कोई रिसर्चर है, चाहे वो एजुकेशनल रिसर्च कर रहा है या फिर मान लीजिए साइकोलॉजिकल रिसर्च कर रहा है या किसी भी टाइप का रिसर्च कर रहा है, तो उसमें जो नेचर होता है रिसर्च का, चाहे वो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च हो चाहे वो नॉन एक्सपेरिमेंटल रिसर्च हो, यानी कि प्रयोगात्मक शोध हो या अप्रयोगात्मक शोध हो, उसमें सबसे पहले कोई भी रिसर्चर करता क्या है, शोध समस्या का चयन करता है, यानी रिसर्च प्रॉब्लम का चयन करता है। किससे रिलेटेड, जो भी उसका टॉपिक है, जो भी उसका डिसिप्लिन है, उससे रिलेटेड रिसर्च प्रॉब्लम का सिलेक्शन करता है। जब एक बार शोधकर्ता या रिसर्चर जो है शोध समस्या का चयन कर लेता है, फिर बारी आती है किसकी, हाइपोथेसिस की। फिर वो प्राकल्पना का निर्माण करता है।
अब हाइपोथेसिस है क्या? यहाँ पर प्रश्न यह उठता है कि आखिर हाइपोथेसिस से तात्पर्य क्या है। तो हाइपोथेसिस होता क्या है, अगर हम बात करें तो कोई भी रिसर्चर एक हाइपोथेसिस क्यों बनाता है? हाइपोथेसिस होता है a tentative solution of a problem. Tentative, spelling mistake हो सकती है तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। टेंटेटिव सॉल्यूशन यानी कि हाइपोथेसिस क्या है, किसी भी शोध समस्या का एक अस्थायी समाधान होता है जो कि एक जांचनीय प्रस्ताव के रूप में करता है, यानी टेस्टेबल प्रोपोजिशन। यानी बात करें हाइपोथेसिस क्या है, hypothesis is a tentative solution of a research problem जो कि टेस्टेबल होता है। यानी कि अगर हम बात करें हाइपोथेसिस क्या है, टेंटेटिव सॉल्यूशन है, यानी कि टेंटेटिव सॉल्यूशन है, या हंच है, हंच भी इसे कह सकते हैं, या हम लोग क्या कह सकते हैं कंजक्चरल स्टेटमेंट, कंजक्चरल स्टेटमेंट या कंजक्चर भी कहते हैं। यानी कि हाइपोथेसिस एक ऐसा पूर्व कथन होता है, एक ऐसा प्रस्तावित अस्थायी समाधान होता है जिसे रिसर्चर क्या करता है, अपनी समस्या के समाधान के रूप में परिभाषित करता है। यानी कि संक्षेप में हम कहें तो क्या कह सकते हैं, किसी शोध समस्या का एक प्रस्तावित जांचनीय उत्तर ही प्राकल्पना कहलाता है। यानी किसी भी रिसर्च प्रॉब्लम का एक tentative testable solution, tentative testable solution ही क्या कहलाता है, हाइपोथेसिस कहलाता है। अब कुछ बुकिश डिफिनेशन की ओर देख लेते हैं। तो हाइपोथेसिस क्या है, माफ़ कीजिएगा, हाइपोथेसिस क्या है, hypothesis is an assumption or concession made for the sake of argument. ठीक है। बी क्या है, an interpretation of a practical situation or condition taken as the ground for action. यानी कि ये एक इंटरप्रिटेशन है किसके किसके बीच, किसके किसका, प्रैक्टिकल सिचुएशन या फिर condition taken as the ground for action. आगे बात करें सेकंड, देखिए यहाँ पर टेंटेटिव सॉल्यूशन की बात कर रहे थे, तो हाइपोथेसिस क्या है, a tentative assumption made in order to draw out and test its logical or empirical consequence. Third क्या है, the antecedent clause of conditional statement. अब आगे बात करें हम थोड़ा सा टेक्निकली बात करें तो क्या कह सकते हैं, दो या दो से अधिक चरों के बीच संभावित संबंधों के बारे में बनाए गए जांचनीय कथन को प्राकल्पना कहा जाता है। यानी कि a testable statement Of a potential relationship between two or more than two variables is called hypothesis. यानी कि सिंपल सी बात करें तो क्या कह सकते हैं, a testable statement between two or more than two variables is known as hypothesis. या और अगर हम बात करें थोड़ा डिटेल में तो a hypothesis is a conjectural statement of the relation between two or more variables. यानी hypothesis are always in declarative sentence. देखिए hypothesis क्या होता है, हमेशा घोषणात्मक वाक्य के रूप में होता है, ये हमेशा याद रखिएगा। कोई रिसर्चर कोई भी hypothesis बनाता है तो वो जो सेंटेंस होता है वो डिक्लेरेटिव होता है, यानी घोषणात्मक वाक्य होता है, डिक्लेरेटिव सेंटेंस फॉर्म में होता है hypothesis. ये एक तरीके से कह लीजिए hypothesis की कैरेक्टरिस्टिक्स ही है। And they relate either generally or specifically variables to variables. ठीक है, यानी कि hypothesis क्या करता है, एक चर से दूसरे चर के बीच में संबंध भी बतलाने का काम करता है। अब आगे अगर हम बात करें characteristics of good hypothesis, hypothesis की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होनी चाहिए, तो देखिए जब भी कोई रिसर्चर जो है रिसर्च प्रॉब्लम का प्रतिपादन करता है तो उसके समाधान के लिए जब वो आगे बढ़ता है तो उसके मन में समाधान के रूप में कई टेंटेटिव प्रपोजिशंस आते हैं। तो ये प्रपोजिशंस कब आते हैं, जब वो hypothesis का निर्माण करता है। तो hypothesis का निर्माण करने के लिए hypothesis के अंदर प्रिसाइजनेस होनी चाहिए, टू the point होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स hypothesis में नहीं होंगी तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा, रिसर्चर जो गोल लेकर चला है उस गोल तक नहीं पहुंच पाएगा, बल्कि वो कहीं और ही पहुंच जाएगा। तो सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स hypothesis क्या है, it must be conceptually clear. यानी कि hypothesis क्या होना चाहिए आपका, कॉन्सेप्चुअली क्लियर होना चाहिए। कॉन्सेप्चुअली क्लियर का मतलब क्या है, it is related to the facts, यानी जहाँ इसमें आप जो भी टर्म रखेंगे hypothesis में वो टू the point define होने चाहिए, यानी कि उसमें कोई वैगनेस नहीं होनी चाहिए, अस्पष्टता नहीं होनी चाहिए। सेकेंड पॉइंट है it should be empirically reference, यानी कि ये प्रयोगात्मक रूप से सिद्ध किया जा सके। hypothesis ऐसा होना चाहिए जिसको प्रयोगात्मक रूप से एम्पलीफाई किया जा सके, सिद्ध किया जा सके। थर्ड है it should be specific, brief and to the point. इस पॉइंट का मतलब ये है कि आपका hypothesis होना चाहिए स्पेसिफिक होना चाहिए, यानी विशिष्ट होना चाहिए। अगर hypothesis आपका विशिष्ट नहीं होगा तो क्या होगा, कि जो भी हाइपोथेसिस आपने बनाई है उसका आप परफेक्ट सॉल्यूशन नहीं पा पाएंगे। क्या होगा, जनरलाइजेशन हो जाएगा और इसका जो कथन है जांच टेस्ट करना जो है हाइपोथेसिस को कठिन हो जाएगा। तो हाइपोथेसिस कैसी होनी चाहिए, स्पेसिफिक होनी चाहिए, गोल ओरिएंटेड होनी चाहिए, ब्रीफ होनी चाहिए और टू the point होना चाहिए। यानी इधर उधर की चीज़ें उसमें ऐड नहीं होनी चाहिए, अस्पष्ट कोई भी एक्स्ट्रा वर्ड नहीं यूज़ होना चाहिए जिससे कि पढ़ने वाले को कन्फ्यूज़न हो और टेस्ट करने में उसमें दिक्कत हो। फोर्थ पॉइंट है, it should be related to available techniques. देखिए हाइपोथेसिस हमेशा ऐसी बनाइए कि उसके लिए टूल्स आपके पास अवेलेबल हों, टूल्स एंड टेक्निक्स आपके पास ईजिली अवेलेबल हों। ऐसी हाइपोथेसिस ना बना लीजिए कि आपके पास उसको मेज़र करने का टूल ही नहीं है। जैसे मान लीजिए कोई इंसान ये हाइपोथेसिस बनाता है कि भगवान एग्जिस्ट करते हैं। अब भगवान एग्जिस्ट करते हैं वो कैसे प्रूव करेगा? क्या उसके पास कोई टूल है, क्या उसके पास कोई टेक्निक है जिससे वो लोगों को भगवान को दिखा सके या खुद भी भगवान को देख सके? तो हाइपोथेसिस कैसी होनी चाहिए, should be related to available techniques. ठीक है, जैसे रेनफोर्समेंट से लर्निंग बढ़ती है, अब इसे मेज़र किया जा सकता है, कई डिवाइसेज आ चुकी हैं, कई स्टडीज़ इस पे हो चुकी हैं, तो पुनर्बलन से क्या है, लर्निंग को अधिकम को बढ़ाया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, it should be related to a body of theory, यानी कि क्या प्राकल्पना को क्षेत्र में मौजूदा सिद्धांत एवं तथ्यों से संबंधित होना चाहिए। इसको ऐसे एग्जाम्पल से समझिए, ऐसे जैसे मान लीजिए कोई रिसर्चर जो है ऐसे एक हाइपोथेसिस तैयार करता है कि जो बॉडी का कलर है, जो शरीर का रंग है, जैसे गोरा काला सांवला में डिफरेंस होने से क्या है, व्यक्ति की बुद्धि में भी परिवर्तन होता है। यानी कि बॉडी के कलर में डिफरेंस होने से व्यक्ति की बुद्धि में क्या होता है, अंतर आने लगता है। अब ये हाइपोथेसिस अगर आप बनाएंगे तो ये एक कैसी बात आपको लग रही है? अगर आप ध्यान से सोचेंगे तो ये बहुत ही अस्पष्ट बात है, बहुत ही एक तरीके का एज्यूम्पशन है। यानी कि ये हो ही नहीं सकता कि शरीर का रंग जो है कभी बुद्धि में परिवर्तन का कारक बनता है, नहीं। यानी कि ये क्या है, एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। It should be related to body of theory, यानी ये बॉडी ऑफ थ्योरी से रिलेटेड नहीं है। तो इसमें क्या है कि इसमें रिसर्चर के लिए क्या है, यह एक प्राकल्पना जो रुचिकर या इंटरेस्टिंग भले ही हो सकती है, लेकिन इसे वैज्ञानिक रूप से हम लोग गुड हाइपोथेसिस नहीं कह सकते। ठीक है, यानी कि कोई मनोविज्ञान का या किसी भी साइंस का कोई सिद्धांत ऐसा नहीं है जो कि इसमें ऐसी बात कही जाए। अगला है it should be maintain the balance with the objectives. अब हाइपोथेसिस हमेशा कैसी होनी चाहिए, आपके ऑब्जेक्टिव से मैच करती हुई होनी चाहिए, यानी मैचिंग होनी चाहिए, आपकी हाइपोथेसिस की ऑब्जेक्टिव से मैचिंग होनी चाहिए।
नेक्स्ट पॉइंट है आपका it should be testable. Hypothesis कैसी होनी चाहिए? हमेशा जांचनी होनी चाहिए, टेस्टेबल होनी चाहिए। एक रिसर्चर को ऐसे हाइपोथेसिस बनानी चाहिए कि जिसका किसी भी समय पर टेस्ट किया जा सके, ठीक है। यानी कि हाइपोथेसिस की पहचान यह है कि उसका फॉर्मुलेशन इस ढंग से किया जाना संभव हो कि उसकी जांच करने के बाद यह निश्चित रूप से कहा जा सके कि वह संभवतः सही है या संभवतः गलत है, ठीक है। यानी कि हाइपोथेसिस कैसी होनी चाहिए? टेस्टेबल होनी चाहिए, किसी भी पॉइंट पे किसी भी समय उसकी जांच की जा सके। और it should be very much comprehensive. Hypothesis कैसी होनी चाहिए? कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब यहाँ पर क्या है कि कॉम्प्रिहेंसिवनेस का मतलब क्या है कि जो भी यहाँ पर आप वेरिएबल्स ले रहे हैं उसमें क्या है, एक पर्याप्त उत्तर सीधे मिल जाए, ठीक है, क्योंकि यह अपने आप में तार्किक रूप से काफ़ी व्यापक एवं पूर्ण होता है। क्या पूर्ण होता है? हाइपोथेसिस या उसमें जो भी टर्म यूज़ किए गए हैं। साथ ही साथ अगर इसमें ऐड करना चाहें तो हाइपोथेसिस में क्या होनी चाहिए? Hypothesis should be parsimonious. Parsimonious का मतलब क्या होता है? पार्सिमोनियस का मतलब होता है जिसे हम लोग कहते हैं कॉस्ट इफेक्टिव। यानी कि हाइपोथेसिस ऐसी होनी चाहिए जिसमें ना तो अधिक समय लगे, ना तो अधिक धन लगे, ना तो अधिक मेहनत लगे, हार्ड वर्क, ना तो अधिक परिश्रम लगे। यानी हाइपोथेसिस कैसी होना चाहिए? पार्सिमोनियस होना चाहिए। यहाँ पर पार्सिमोनियस का मतलब ये हुआ, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें हाइपोथेसिस कॉन्सेप्चुअली क्या होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, बता ही दिया आप लोगों को। तो ये थे गुड हाइपोथेसिस की कैरेक्टरिस्टिक्स थी। अब बात करें हम लोग टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस, तो टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस क्या है? तो अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस की तो सिंपल हाइपोथेसिस है, कॉम्प्लेक्स है, एम्पेरिकल हाइपोथेसिस है, नल है, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस है, लॉजिकल है, स्टैटिस्टिकल है। तो यहाँ पर ये सारे हाइपोथेसिस हैं तो, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें जो हाइपोथेसिस है, एक है आपका नल हाइपोथेसिस, दूसरा है अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस और लास्ट है स्टैटिस्टिकल हाइपोथेसिस, जिसको हम लोग रेगुलर पढ़ते रहते हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं फटाफट। सिंपल हाइपोथेसिस किसे कहते हैं? सिंपल हाइपोथेसिस ऐसा हाइपोथेसिस होता है जिसमें वेरिएबल्स केवल टू होते हैं, ओनली टू वेरिएबल्स होते हैं, यानी कि केवल दो चरों के बीच में जो संबंध को बताता है वो होता है सिंपल हाइपोथेसिस, ठीक है। जैसे मान लीजिए एग्जांपल लेते हैं इसका, तो कहता है कि बच्चों की बुद्धि तथा उपलब्धि में धनात्मक सहसंबंध होता है। यानी किसी रिसर्चर ने ये हाइपोथेसिस बनाया है कि जो बच्चों की बुद्धि है, ब्रेन है, इंटेलिजेंस है बच्चों का, और उनका जो अचीवमेंट है उसमें पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है, यानी जिसकी जितनी ज़्यादा बुद्धि उसका उतना ही ज़्यादा अचीवमेंट होगा। तो ये किसका एग्जाम्पल है? ये एक तरीके का एग्जाम्पल है आपका सिंपल हाइपोथेसिस का, जिसमें केवल दो वेरिएबल्स होते हैं, यानी सिंपल हाइपोथेसिस में केवल दो वेरिएबल्स। अब आगे अगर हम बात करें कॉम्प्लेक्स हाइपोथेसिस, तो कॉम्प्लेक्स हाइपोथेसिस में जो होते हैं आपके, कॉम्प्लेक्स हाइपोथेसिस में होते हैं मोर देन टू वेरिएबल्स, मतलब ऐसा हाइपोथेसिस जिसमें मोर देन टू वेरिएबल्स होते हैं, ग्रेटर देन टू लिख रहा हूँ, समझ लीजिएगा। तो देखिए जैसे क्या है कॉम्प्लेक्स हाइपोथेसिस हम किसे कहते हैं? ऐसा हाइपोथेसिस जिसमें चरों की संख्या दो से अधिक होती है। अब जैसे एग्जांपल की बात करें तो मान लीजिए किसी शहर या कोई शहर है या सिटी है, उसमें जो हाई सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस के लोग हैं, यानी कि शहर के हाई सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस के जो लोग हैं, लोगों में जो धूम्रपान करने की प्रवृत्ति है देहात के मिडिल सामाजिक आर्थिक स्तर के लोगों की अपेक्षा अधिक होती है। यानी यहाँ देखिए आपके पास बहुत से वेरिएबल मिल गए। यहाँ बात हो रही है जो शहर के हाई सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस वाले लोग होते हैं उनमें जो स्मोकिंग की टेंडेंसी है वो विलेज में रहने वाले लोगों के, मिडिल क्लास लोगों के सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस की अपेक्षा अधिक होती है। यानी यहाँ पर देखिए कितने वेरिएबल हो गए, यहाँ तीन वेरिएबल हो गए, एक सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस, दूसरा स्मोकिंग और तीसरा आपका हो गया अर्बन रूरल रीजन के लोग। यानी ये तीन चर आपके पास हो गए। तो ये है आपका कॉम्प्लेक्स हाइपोथेसिस। आगे अगर हम बात करें एम्पिरिकल हाइपोथेसिस, तो नाम से ही पता चल रहा ऐसा हाइपोथेसिस जो कि प्रयोगात्मक रूप से जिससे हम लोग सिद्ध कर सकें और जिस पे हम लोग प्रयोग कर सकें, ऐसा हाइपोथेसिस क्या है, एम्पिरिकल हाइपोथेसिस कहलाता है। नेक्स्ट है आपका नल हाइपोथेसिस, फिर है अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस, फिर लॉजिकल और स्टेटिस्टिकल। तो नल हाइपोथेसिस और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को आगे समझते हैं। देखिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस जो हमने बात की, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस या डायरेक्शनल हाइपोथेसिस, और दूसरा है नल और नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस। तो देखिए जो नल हाइपोथेसिस आपका होता है, नल हाइपोथेसिस ऐसा हाइपोथेसिस होता है जो ये बताता है कि दो या दो से अधिक चरों के बीच में कोई भी सहसंबंध या कोई भी संबंध नहीं है। There is no significant difference between two or more than two variables. तो देखिए क्या है, it predicts no relation, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर लिखा भी है। नल और नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस क्या है, इसे हम H not से डिनोट करते हैं। ये क्या बताता है, it predicts no relationship between the factors under investigation. यानी क्या है, when no relationship is predicted it means that the researcher is not sure whether there is or there is not any relationship between the factors under investigation. यानी कोई भी रिसर्चर नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस या नल हाइपोथेसिस इसीलिए बनाता है, उसके कहने का उद्देश्य क्या होता है, दो या दो से अधिक चरों के बीच में कोई भी सहसंबंध नहीं है। जैसे इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू ऐसे समझें कि व्यक्ति सूझ द्वारा प्रयत्न तथा भूल की अपेक्षा जल्दी नहीं सीखता है। यानी कि यहाँ पर बात करें तो कोई भी व्यक्ति सूझ इनसाइट द्वारा प्रयत्न तथा भूल ट्रायल एंड एरर की अपेक्षा जल्दी नहीं सीखता है। यानी there is no relationship between insight and trial and error. Simple सी बात यह है। तो ये क्या है, इसमें there is no relationship show कर रहा है, यानी इन दोनों चरों के बीच में कोई भी रिलेशनशिप नहीं है। अच्छा, एक चीज़ और देखिए क्या है, नल हाइपोथेसिस क्या है। नल हाइपोथेसिस ऐसी हाइपोथेसिस होती है जिसे हर एक रिसर्चर चाहता है कि उसकी नल हाइपोथेसिस क्या है, रिजेक्ट हो जाए। क्या क्या चाहता है, उसकी नल हाइपोथेसिस जो है रिजेक्ट हो जाए। हर रिसर्चर ये चाहता है कि उसकी नल हाइपोथेसिस क्या हो, रिजेक्ट हो जाए। अब आगे देखिए क्या है, if the null hypothesis is supported the researcher can claim that no relationship exist between the factors. यानी कि अगर हाइपोथेसिस, नल हाइपोथेसिस सही है तो रिसर्चर क्या कह सकता है कि हाँ, there is no relationship exist between the factors. आगे क्या है, if the null hypothesis is rejected the researcher can conclude that there is a relationship between two factors. ठीक है, डायरेक्शनल हाइपोथेसिस की बात करें तो देखिए क्या है, इसे H1 से डिनोट करते हैं हम लोग। डायरेक्शनल या अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस वो हाइपोथेसिस होती है जो कि a directional hypothesis predicts either a positive or a negative relationship between the factors. Directive relationship या दिशी या डायरेक्शनल हाइपोथेसिस हमेशा यह बताती है कि दो या दो से अधिक चरों के बीच में कोई ना कोई संबंध है, चाहे वो पॉजिटिव संबंध हो चाहे वो नेगेटिव संबंध हो। इसमें क्या होता है, the researcher predicts a direction the existence of relationship between two factors. Simple सी बात करें तो रिसर्चर क्या शो करता है कि जो डायरेक्शनल हाइपोथेसिस है इसमें कोई ना कोई रिलेशनशिप है। यानी कि आगे अगर हम बात करें नल और रिसर्च हाइपोथेसिस की, तो डायरेक्शनल या अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को हम लोग रिसर्च हाइपोथेसिस भी कह सकते हैं। तो नल हाइपोथेसिस जैसा कि हम लोगों ने बात किया, ये क्या बताता है, there is no statistically significant difference between the sample means of two groups. ठीक है, ये बताता है दो या दो से अधिक चरों के बीच में कोई भी संबंध नहीं है को बताता है। और any observed difference is the result of sampling error alone. Research hypothesis क्या होता है, रिसर्च हाइपोथेसिस सिंपल सी लैंग्वेज में बात करें तो रिसर्च हाइपोथेसिस वो हाइपोथेसिस होती है जिसे कोई भी रिसर्चर बनाता है तो वो ये सोचता है कि उसकी रिसर्च हाइपोथेसिस हमेशा एक्सेप्ट हो जाए और नल हाइपोथेसिस उसकी रिजेक्ट हो जाए।
क्योंकि कोई भी रिसर्चर नल हाइपोथेसिस बनाता ही इसलिए है कि उसकी नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो जाए। क्यों? क्योंकि नल हाइपोथेसिस में हमेशा वो ये शो करता है कि दो या दो से अधिक वेरिएबल के बीच में कोई भी सहसंबंध नहीं है। रिसर्च हाइपोथेसिस क्या होती है? रिसर्चर की ओरिजिनल हाइपोथेसिस होती है जिसे वो चाहता है कि उसने जो हाइपोथेसिस बनाई है वो स्वीकार हो जाए, उसे मान लिया जाए। तो देखिए रिसर्च हाइपोथेसिस क्या है? There is a statistically significant difference between the sample means of two groups, a true population difference does exist. ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें नल हाइपोथेसिस आगे क्या है? Null hypothesis always predicts that there is no relationship, बताई दिया आपको। It is denoted by H naught. Example की बात करें तो there is no relationship between smoking and lung cancer, यानी नल हाइपोथेसिस किसी ने ये बनाई कि धूम्रपान का लंग कैंसर से, फेफड़े के कैंसर से कोई भी सहसंबंध या कोई भी संबंध नहीं होता है। रिसर्च हाइपोथेसिस की बात करें तो रिसर्च हाइपोथेसिस को डिस्कस ही कर लिया, क्या है। तो रिसर्च हाइपोथेसिस क्या है? A statement of what the researcher believes will be the outcome of an experiment of or a study. यानी कि रिसर्चर क्या चाहता है कि जो भी उसने रिसर्च हाइपोथेसिस बनाई है वो वही आउटकम आए और उसकी रिसर्च हाइपोथेसिस प्रूव हो जाए। स्टेटिस्टिकल हाइपोथेसिस क्या होती है? A formal structure used to scientifically test the research hypothesis. यानी कि जब हम लोग साइंस के फॉर्म में, टेक्निकल फॉर्म में या मैथमेटिकल फॉर्म में हाइपोथेसिस को एक्सप्रेस कर देते हैं तो वो हमारा स्टेटिस्टिकल हाइपोथेसिस हो जाता है। जैसे मान लीजिए हमने लिखा H naught X A bar less than or equal to X B bar. यहाँ इसका मतलब ये हुआ कि जो नल हाइपोथेसिस है वो ये कह रहा है कि जो मीन है ग्रुप ए का वो लेस देन और इक्वल टू है ग्रुप बी के मीन से, ठीक है। लेकिन जो रिसर्च हाइपोथेसिस है यहाँ पर ये डिनोट कर रहा है X A bar is greater than X B bar. Research hypothesis इसका जस्ट उल्टा बता रहा है कि जो मीन है, मीन एवरेज है ग्रुप ए का वो ग्रेटर देन है mean average of group B. तो ये है आपका स्टेटिस्टिकल फॉर्म, स्टेटिस्टिकल हाइपोथेसिस। यानी कि जब हम किसी भी प्राकल्पना को गणितीय फॉर्म में व्यक्त कर देते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है? स्टेटिस्टिकल हाइपोथेसिस कहलाता है, ठीक है। तो ये था हाइपोथेसिस के डेफिनेशन, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स और उसके टाइप्स को हम लोगों ने आज डिस्कस किया। आशा करता हूँ आज की क्लास आपको समझ में आई होगी। अगर आपके पास कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ आपको बताना चाहता हूँ, चैनल की जब PLAYLIST पर जाएंगे तो यहाँ RESEARCH METHODOLOGY के सारे PLAYLIST पड़ी हुई है, साथ ही साथ UGC net के और एजुकेशन के सारी PLAYLIST यहाँ पर पड़ी हुई है। तो एक बार ज़रूर चैनल पर विजिट करिए, यहाँ पर कंटेंट का लाभ उठाइए। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर एनालिसिस 2021 की पड़ी हुई है, इसको ज़रूर देखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो।